Hey guys, welcome to channel UPSSSC Ka ADDA. I hope you are doing well and your preparation is also going well. तो जैसा कि आज संडे है और हम हर संडे डिस्कस करते हैं एक रीजनिंग के पेपर को जो पिछले साल यानी कि 2019 से UPSSSC ने पूछे हैं। हम एनालाइज कर रहे हैं ताकि जो आने वाले एग्जाम हैं हमारे, चाहे वीडियो 2018 री एग्जाम हो या फिर जूनियर असिस्टेंट या एजीटीए या फिर कोई अन्य पेपर UPSSSC का जिसमें रीजनिंग पूछी जानी है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेहद ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। आप सभी इन वीडियोस को ज़रूर देखें जो 2019 से लेके अब तक के पेपर की हम सीरीज चला रहे हैं, इनको देखें और एनालाइज करें कि किस तरीके के क्वेश्चंस आयोग अब पूछ रहा है रीजनिंग में, ताकि जो आपके आने वाले एग्जाम हैं उसमें आपको क्वेश्चंस सॉल्व करने में दिक्कत ना हो। तो और इस वीडियो में लास्ट में हम एक चीज़ और डिस्कस करेंगे, जो वीडियो 2018 में एक डाइस का क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो उसका जो आंसर है वो मैंने उस वीडियो में गलत बता दिया था, तो उस पर भी डिस्कस करेंगे क्या गलत बताया और अब उसका आंसर क्या ठीक होगा, ठीक है। तो बने रहें एंड तक, उस क्वेश्चन को भी देखें, ठीक है, और इस वीडियो को भी देखें और एनालाइज करें कि पेपर जो है वो अब कैसा आने वाला है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज हम डिस्कस करेंगे UPSSSC LOWER PCS MAINS के पेपर को, ठीक है, जो ये 28 जुलाई 2019 को हुआ था। तो पहला क्वेश्चन जो है वो हमसे पूछा गया है कि एक, दो और तीन और चार रूप में चिन्हित चार चित्र नीचे दिए गए हैं। दिए गए चार चित्रों में से तीन एक निश्चित तरीके से समान है, जबकि एक जो है वो भिन्न है, मतलब कि अलग है। उस अलग को हमें बताना है कौन सा है। तो अगर हम फिगर को देखें यहाँ से, ठीक है, तो ये जो है इंटरसेक्ट कर रही है, यानी कि आपस में काट रही हैं दो लाइनें, ठीक है। यहाँ भी दो लाइनें आपस में काट रही हैं, यहाँ भी दो लाइनें आपस में काट रही हैं, लेकिन यहाँ पर ये पैरेलल चल रही हैं, ठीक है, समानांतर चल रही हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि चौथा वाला ऑप्शन जो होगा वो इन तीनों से अलग होगा। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी वाला ऑप्शन। अगला क्वेश्चन था और उसमें कहा था कि नीचे दिए गए बेन आरेख में षटभुज जो है, यानी कि षटभुज ये वाला जो है ये क्या है, पुलिस है, क्लियर। और त्रिभुज जो है वो पिता को बताता है, यानी कि ये जो है ये पिता बता रहा है। और वर्ग जो है वो खेल प्रतियोगी को बता रहा है, यानी कि वर्ग ये वाला है, ये खेल वालों को बता रहा है, ठीक है। और वृत्त जो है वो स्नातक यानी कि ग्रेजुएट को बता रहा है, तो हम कह सकते हैं यहाँ से ये स्नातक।
विभिन्न खंडों में संख्याएँ व्यक्ति, व्यक्तियों की संख्याएँ दे रखी हैं। इसके अंदर जो नंबर आप देख रहे हैं आठ, पंद्रह, सत्रह, सोलह, बीस, ये सारे इनके नंबर दे रखे हैं। तो अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा इन्होंने कि कितने पुलिस अधिकारी जो हैं, पुलिस अधिकारी यानी कि इसका मतलब हमें षटभुज में भी आना है, ठीक है, इसमें आना है पुलिस अधिकारी, स्नातक यानी कि ये वाला भी होना चाहिए कॉमन, और पिता यानी कि ये वाला भी कॉमन होना चाहिए, लेकिन खेल प्रतियोगी नहीं है। यानी कि हमें क्या करना है, जो जो नंबर इस, जो नंबर इस वर्ग के अंदर आ रहे हैं वो नंबर हमको नहीं लेने हैं, बाकी जो तीनों में कॉमन होगा वो नंबर हमें बताना है, ठीक है, इसके अंदर जो आ रहा है वो नहीं लेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम सेवन तो देखो सबसे अलग ही हो गया, वो एक ही के अंदर आ रहा है। सिक्सटीन जो है केवल दो के अंदर आ रहा है, यानी कि त्रिभुज और आ, सर्कल के अंदर, यानी कि पिता और स्नातक हुए ये, ठीक है। तो हमें ऐसा देखना है जो तीनों में आए, तो तीनों में अगर हम देखें तो कौन सा आएगा, ये नाइनटीन यानी कि उन्नीस नंबर जो है वो षटभुज के अंदर भी यानी कि पुलिस भी है वो, और सर्कल के अंदर भी यानी कि वो स्नातक हैं, ठीक है, और त्रिभुज के अंदर भी है यानी कि वो पिता भी है। तो हमें यही फाइंड आउट करना था, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाइस से यानी कि पासा से, और इसमें बोला गया है कि एक ही पासे के तीन अलग-अलग स्थितियाँ नीचे दिखाई गई हैं, जिस पर फलक पर एक अंक है उसके विपरीत फलक पर कौन सा अंक संख्या होगी, ठीक है। मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि एक के अपोजिट कौन सा होगा। तो अगर हम इन दोनों को अगर कंपेयर करके देखें तो देखो इसमें भी चार कॉमन है, इसमें भी चार कॉमन है, तो या तो क्लॉक वाइज या फिर एंटी क्लॉक वाइज हम इसको घुमा देंगे। तो हम क्या करेंगे, क्लॉक वाइज इसको घुमा देते हैं, ठीक है। तो चार, पाँच और तीन, और यहाँ से चार, एक और दो, तो हम कह सकते हैं कि पाँच जो होगा वो एक के अपोजिट होगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो सी वाला आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतीक अपने घर से चलना शुरू करता है और उत्तर पूरब की ओर 40 मीटर तक जाता है, ठीक है। डायरेक्शन से क्वेश्चन है, तो डायरेक्शन के क्वेश्चन हम कैसे करते हैं, देखो उत्तर पूरब की बात कर रहा है, अगर हम दिशाएँ देखें तो यही तो होती है, ये पूरब होता है, ये पश्चिम होता है, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो उत्तर पूरब का मतलब क्या है, बैंड करता हुआ, यानी कि ये वाली जो है ऐसे जाएगा वो, तो तिरछा होगा, ठीक है, ऐसा होगा। तो 40 मीटर जा रहा है तो 40 मीटर यहां लिख देते हैं, क्लियर। अब इसके बाद वह मुड़ता है, बाएँ मुड़ता है, तो बाएँ उसका किस साइड होगा, यानी कि बाएँ मतलब left hand side, left hand side ये इस साइड होगा, तो 90 डिग्री यहाँ बनाएगा, ठीक है। ये बाएँ मुड़ा और ऐसे गया, कितना गया, 30, क्लियर। अब उसके बाद क्या करता है, इसके बाद वो फिर से बाएँ मुड़ता है, यानी कि बाएँ इस साइड मुड़ेगा वो, और 30 मीटर जाता है, सॉरी 40 मीटर जाता है, बाएँ मुड़ता है और 40, 40 हो गया, 30 हो गया, अब 40 जा रहा है फिर से, तो इसका मतलब ये यहाँ तक ऐसे जाएगा। ये भी चालीस हो गया, ये भी चालीस हो गया। फिर वह बाएँ मुड़ता है और 60 किलोमीटर जो है वो जाता है। तो बाएँ मुड़ा दो और 60 किलोमीटर कर दो, यानी कि ये जो है यहाँ तक जाएगा। भाई ये तो 30 है, तो इसका मतलब 30 ये रहेगा होगा, ठीक है। तो सिक्सटी किलोमीटर हो गया, तो 60 किलोमीटर चलता है। अब वह अपने घर की आ, घर से कितनी दूर है और अपने घर से किस दिशा में है? तो सबसे बड़ी बात, घर से कितनी दूर है, तो पॉइंट का था इसका, ये वाला पॉइंट था, यहाँ से चला था वो, तो घर से तो ये थर्टी किलोमीटर है, यानी कि साठ वाले ये सारे खत्म हो गए, ठीक। दूसरा, ये जो ये जो तिरछी लाइन बन रही है, यानी कि हम अगर देखें ये ऐसी लाइन बन रही है हमारी, तो ये लाइन किधर है, दक्षिण पूरब में है, तो दक्षिण वाला नहीं होगा, तीस मीटर दक्षिण पूरब में वो अपने घर से दूर है, ठीक है। तो आंसर नंबर हमारा सी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपको पता चला है कि आपके एक चचेरे भाई ने अपने एक साल के बच्चे को अनिवार्य टीका नहीं लगवाया है। इस स्थिति में आपका सबसे अधिक तार्किक उत्तर क्या होगा, मतलब उसको क्या बोलेंगे आप? तो ऑप्शन दे रखे हैं हमें, आप बाद में चचेरे भाई से टीका लगवाने के लिए कहेंगे, ठीक है, हम रख सकते हैं पॉजिटिविटी है इसके अंदर, बट स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। आप कहेंगे तो हो सकता है जब उससे पहले नहीं लगवाए तो बाद में भी ना लगवाए, लेकिन हाँ उसने बोला ये ठीक है, ठीक है, तो इसको अभी रखते हैं, हो सकता है इससे स्ट्रॉन्ग पॉइंट हमें मिल जाए तो वो वाला आंसर हो जाएगा। फिलहाल के लिए अभी तक ये सही है। अगला है, आप उसे प्राथमिकता पर टीका लगवाने के लिए डॉक्टर से मिलने को कहेंगे। बिल्कुल ये इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, बी वाला तो अभी इसको रखते हैं और ए वाला हम मान लेते हैं ये गलत हो गया क्योंकि इससे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। आप उनकी गलती के लिए नवजात शिशु के माता पिता दोनों को अपमानित करेंगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं करेंगे, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। आप उन्हें बताएँगे कि ये चिंता का विषय नहीं है, चिंता का विषय तो है, टीका नहीं लगा उसको, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सबसे स्ट्रांग है इसके अंदर, तो फिफ्थ का बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। दो धारणाएँ दे रखी हैं, ठीक है, और कथन दे रखा है, हमें कथन को पढ़ना है और धारणा बताना है कि कौन सी निहित है। भारत में मनाए जाने वाले त्योहार लोगों के जीवन में खुशियाँ लाते हैं, ऑफ कोर्स लाते हैं खुशियाँ, और इन इसने विभिन्न आवश्यकताओं के लिए अतिरिक्त खर्च भी होता है, यानी कि इसमें जो हम मतलब जैसे दिवाली मान लो तो हम बहुत सारा लाइटिंग करते हैं अपने घरों पे, तो खर्चा तो होता ही है, या फिर होली मान लो उसमें भी खर्चा होता है, तो त्योहार जो भी होते हैं, ईद हो कुछ भी हो, तो उसमें खर्चा तो होता ही है और खुशियाँ भी लाते हैं। तो ये दोनों बात तो सही है कथन में। अब आगे धारणाएँ इनकी देखते हैं। त्योहार त्योहारों के दौरान लोग ज्यादा पैसे खर्च करते हैं, बिल्कुल सही बात है, पैसे तो खर्च होते हैं उसमें और ज्यादा भी करते हैं, ठीक है। त्योहार लोगों के जीवन में खुशी लाते हैं, ये भी बात सही है, ठीक है। तो दोनों ही धारणाएँ जो हैं वो हमारे कथन में निहित है, हम कह सकते हैं ऑप्शन ए जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ये भी कथन से है, ठीक है, तो कथन ही पढ़ते हैं। <clears throat> कथन है, सरकार ने पोलियो उन्मूलन के लिए बेहतरीन प्रयास किए हैं, लेकिन अभी भी कुछ क्षेत्रों से कुछ मामले सामने आते हैं, ठीक है। सरकार ने मतलब बेहतरीन प्रयास तो किए हैं, हम देखते थे बचपन से कि संडे टू संडे और कभी-कभी हर हफ्ते में दो बार पोलियो की दवा पिलाई जाती थी। अब तो फिलहाल बंद हो गई है, कभी-कभी महीने में हो जाता है, बट फिलहाल सरकार ने बहुत अच्छा काम किया था इसमें और जो था मतलब रिजल्ट भी उसका पॉजिटिव दिखा। तो आगे अब इसकी कार्यवाही देखते हैं। जनता को इस समस्या के बारे में अधिक जागरूक किया जाना चाहिए ताकि पोलियो उन्मूलन में सार्वजनिक भागीदारी बढ़े। बिल्कुल सही बात है, जनता जागरूक होगी और लोग पोलियो की दवा पिलाएंगे तभी हम इसको जड़ से मिटा सकते हैं। अगर जनता सपोर्ट नहीं करेगी तो दवा पिलाने वाला जाएगा, उसको वापस कर देंगे, तो फिर जब दवा ही नहीं पिएगा तो पोलियो के केस आने शुरू हो जाएंगे। तो ये सॉलिड पॉइंट है। दूसरा, ये सरकार की जिम्मेदारी है और पोलियो उन्मूलन में जनता की कोई भूमिका नहीं है, इसलिए जनता को इसमें शामिल नहीं होना चाहिए। सरकार की जिम्मेदारी तो है, लेकिन साथ ही जनता की भी जिम्मेदारी है कि वो उसको सपोर्ट करे। जब कोई भी अधिकारी आपके यहाँ पोलियो की दवा पिलाने जाए तो उसको घर से बाहर ना करें, ठीक है, उनको दवा पिलाए जो भी बच्चा है आपके यहाँ। तो ये वाला पॉइंट जो है वो गलत है। जनता की भी भागीदारी है इसमें, जनता सपोर्ट करेगी तभी कोई चीज़ सक्सेस हो पाएगी। सरकार और जनता दोनों को पोलियो उन्मूलन के अपने सर्वोत्तम प्रयासों में लगे रहना चाहिए, ये भी सही है। तो ए और तीन यानी कि पहला और तीसरा इसमें सही होना चाहिए। तो पहला तीसरा किसमें है? डी वाला ऑप्शन जो है वो इसमें करेक्ट होगा, पहला और तीसरा उसी के अंदर आ रहा है। केवल कार्यवाही एक और कार्यवाही तीन का अनुसरण किया जाना चाहिए, ठीक है। तो हमें इसमें नेगेटिव चीजों पे नहीं ध्यान देना है ऐसे क्वेश्चनों में जिसमें पॉजिटिविटी दिखे, यानी कि पॉजिटिव चीजें दिखे, वही हमको देखना है, ठीक। अगला क्वेश्चन है कोडिंग डिकोडिंग से। डायमंड्स को इन्होंने ये कोड किया है, ठीक है। तो उसी तरीके से प्लेटिनियम को आ, आ, किस भाषा में मतलब हम कोड करेंगे, ठीक है। तो अगर हम देखें डी से ये ई हो रहा है, ठीक है, और आई को उन्होंने वैसे ही लिख दिया, चेंज नहीं करा। ए को फिर बी किया, एम को वैसे ही लिख दिया, तो वैसे ही करना है, यानी कि पी को हमें क्या करना है, क्यू करना है, एल को वैसे ही लिख देना है, ए को बी लिखना है, अगला वाले को टी को वैसे ही लिख देना है जैसा लिखा है, आई को क्या लिखेंगे, आई को जे लिख देंगे, ठीक है, और अगले वाले को एन लिख देंगे। तो इतने में मुझे लग रहा है ये मिल जाएगा। क्यू एल यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ है Q L T B B T, B T है, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कोड भाषा में मीगर को इन्होंने ये कोड किया, देन लेविश को उसी कोड भाषा में कैसे लिखेंगे। तो अब हमको यहाँ फाइंड आउट करना है कि ये हुआ कैसे, ठीक है। तो अगर हम देखें ध्यान से देखो, यहीं पे देखो, एम से ये लास्ट वाला, ठीक है, तो एक गायब है एम एन ओ, और ई से एफ़ गायब है, जी लिखा हुआ है, ठीक है। ऐसे ही ये क्या लिखा है इन्होंने, ए से बी गायब है, सी लिख दिया, तो मतलब एक का गैप करा है। तो अगर हम यहाँ देखें तो एल के बाद लास्ट वाला जो होगा वो क्या आएगा, एक छोड़ के एल के बाद क्या आएगा, लास्ट वाला एम आएगा। तो एम किस किस के अंदर है, सॉरी एल एम छोड़ के एन आएगा, एम तो छोड़ना पड़ेगा ना, ठीक है। तो ओ वाला यानी कि ये कैंसिल आउट हो गया, क्लियर। अब <clears throat> जो ए है, ए के ये क्या आएगा यहाँ पे, सेकंड लास्ट, बी छोड़ के सी आएगा, तो सी एन होना चाहिए सब में, सब में सी एन है। फिर अगर हम पहले इसको देखें, लास्ट वाला से पहला वाला मिलेगा हमें, तो एच के बाद एच आई यानी कि जे आना चाहिए, तो जे भी सबके अंदर है, ठीक है। फिर सेकंड लास्ट से हमें सेकंड मिलना चाहिए, यानी कि S T P Q R S T U आना चाहिए यहाँ पे, तो यू किसके अंदर है, ये बी वाला हट गया, ठीक है। अब बचे अंदर के दो, के वाई और के एक्स, ठीक है। तो इसमें तो ये के आएगा ही आएगा। बीच वाला देख लेते हैं, बीच वाले में क्या है, आई है, ठीक है। तो आई है और आई के बाद आई जे के, के आना चाहिए ना, के तो है, ठीक है, एल ए बी के तो हो गया, वी वाला रह गया तो ठीक है। वी के बाद जब यहाँ से आएगा वी का, तो टी यू वी, डब्ल्यू हमको छोड़ना है, ठीक है, डब्ल्यू छोड़ना है तो डब्ल्यू के बाद क्या आता है, एक्स आता है, यहाँ पर एक्स आ जाएगा, तो जे यू के एक्स सी एन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट होगा, ठीक है। आई होप कि आपको क्लियर होगा। लास्ट वाले, पहले वाले से लास्ट वाला हमको मिलाना है, ठीक है, यहाँ से ऐसे चलते हुए आना है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। यदि टिश्यू को कोड भाषा में 93 लिखा जाता है तो रॉकेट को उसी कोड भाषा में कैसे लिखेंगे? तो टिश्यू को तिरानवे लिखा है तो इसका मतलब इसने क्या किया होगा, लेटर का जो प्लेस वैल्यू है वो इन्होंने ऐड की होगी। तो अगर हम टिश्यू की देखें, ठीक है, टी कितने पे आता है, ट्वेंटी पे, आई कितने पे, नाइन पे, एस कितने पे, एटीन पे, दूसरा भी एस एटीन पे, यू कितने पे आएगा, ट्वेंटी वन पे, और ये फाइव पे आएगा। इसको जोड़ें तो उनतीस, अठारह, अठारह, छत्तीस, और ये कितना हो गया, छब्बीस, छः, नौ, छः, पंद्रह, छः, इक्कीस। स्लाइटली ये थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ एटीन नहीं, एटीन पे तो आर आता है, ये नाइनटीन है, ठीक है, ये थर्टी एट हो गया। अब इसको ऐड करेंगे, आठ छः चौदह, चौदह और नौ तेईस, कैरी किया टू, यानी कि हासिल के दो लगे, दो दो चार, चार तीन सात, सात दो नौ, ठीक है, नाइन्टी थ्री हुआ। तो हमको क्लियरली पता लग चुका है कि टिश्यू को उन्होंने क्या किया है, जो लेटर की प्लेस वैल्यू है उसको उन्होंने ऐड कर दिया। तो रॉकेट की अगर देखें, रॉकेट में आर जो है एटीन पे आता है, ओ फिफ्टीन पे आता है, सी जो है वो थ्री पे आता है, जे के यानी कि ग्यारह पे आता है, और ई पाँच पे आता है और टी जो है वो ट्वेंटी पे आता है, ठीक है। तो ये अट्ठारह और मतलब तैंतीस, ये इतना हो गया छत्तीस, ये कितना हो गया बीस और ये भी कितना हो गया छत्तीस, छत्तीस प्लस छत्तीस यानी कि बहत्तर। तो ये बहत्तर ऑप्शन जो होगा वो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से हमको ऐड करना था। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है ब्लड रिलेशन से। तो इसमें दे रखा है, ये सारी कोडिंग दे रखी है। फिर क्वेश्चन पूछा है कि V plus P multiply R plus Q minus S divide U multiply T है, तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है वो हमें देखना है। तो पहले तो हमको पूरा जो उसका ट्री बनता है वो बना लेते हैं, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं कि चित्र या फिगर। तो सबसे पहले है बी प्लस पी, यानी कि यहाँ पे चल रही है बात, तो बी जो है वो पी की बेटी है, बी जो है यहाँ से लिखते हैं, बी जो है वो पी की बेटी है। क्लियर? फिर पी मल्टीप्लाई आर का मतलब क्या है, पी मल्टीप्लाई आर, तो पी मल्टीप्लाई आर यहाँ यानी कि पी जो है वो आर का पति है, पी जो है वो आर का पति है। तो जो मेल होते हैं हम उनको ट्रायंगल के अंदर और जो फीमेल होती हैं वो सर्कल के अंदर, तो पी जो है वो आर का पति है। क्लियर? फिर हमको क्या करना है, आर प्लस क्यू दे रखा है, आर प्लस क्यू कहाँ पे हुआ, यानी कि आर जो है वो क्यू की बेटी है, आर जो है वो किसकी बेटी है, क्यू की बेटी है, ठीक है। तो हमने इसके अंदर ले लिया ये। क्लियर? अब आर क्यू के बाद हम यहाँ इस लाइन पे आ गए क्यू माइनस एस, यानी कि क्यू जो है वो एस की पत्नी है, क्यू जो है वो किसकी पत्नी है, एस की पत्नी है, तो एस लिख दिया। अब एस डिवाइड यू है, यानी कि यहाँ पे आ गए तो एस जो है वो यू का पिता है, तो यानी कि इनका कोई यू है, ये उनके पिता है। अब ये अभी अभी इसका यू का जेंडर नहीं पता है, आगे हमें पता लग जाएगा जेंडर क्या है। यू मल्टीप्लाई टी दे रखा है, ठीक है, तो यू मल्टीप्लाई टी का मतलब है यू जो है वो टी का पति है, यू जो है वो किसका पति है, टी का पति है। क्लियर? तो ये मेल हो गया, ठीक है, ये आपस में क्या हो गया, भाई बहन हो गए। ये पूरे के पूरा हमारा ट्री बन चुका है। अब हम यहाँ पर ऑप्शन पढ़ेंगे और देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन जो है वो गलत है। तो आर जो है वो बी की माँ है, आर जो है वो बी की माँ है, तो क्लियरली हमको दिख रहा है कि आर जो है बी की माँ है, सही है ये। यू जो है वो आर का भाई है, यू आर का भाई है, बिल्कुल ये यू जो है वो आर का भाई है, ये भी सही है।
एस जो है बी का दादा है, एस जो है बी का दादा नहीं है, नाना है, ठीक है। तो यहीं पे ये गलत हो गया। बाकी लास्ट वाला भी चेक कर लेते हैं। क्यू जो है वो आर की माँ है, क्यू जो है वो आर की माँ है, बिल्कुल यहाँ से हमें पता लग रहा है माँ है, तो ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर तीन जो होगा वो इसमें हम टिक कर देंगे, क्योंकि बाकी तो सारे सही हैं, बस यही गलत है और हमसे गलत ही पूछा गया था, ठीक है। तो सी वाला इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से ब्लड रिलेशन का है, मतलब जिस तरीके के भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो एक साथ आ रहे हैं, चाहे कोडिंग के हो तो कोडिंग के अगर दो क्वेश्चन पूछने हैं तो दोनों एक साथ आए, ब्लड रिलेशन है तो ब्लड के एक साथ आ गए, ठीक है, डायरेक्शन थे तो डायरेक्शन के एक साथ आए, मिक्सअप नहीं किया है इन्होंने। आई थिंक सेट तो ज्यादा होंगे बट इस वाले सेट में मिक्सअप नहीं है, सारे एक साथ ही आ रहे हैं। <clears throat> क्वेश्चन है, विश्वास के पिता का इकलौता बेटा कृतिका का पति है। यहां से कहां बनाए इसको, चलो यही बनाते हैं। विश्वास के पिता, ठीक है, तो यहां पर हम कह सकते हैं ये विश्वास मान लो, विश्वास जी बैठे हैं यहाँ पर, विश्वास के पिता होंगे कोई के इकलौते बेटा, ठीक है, तो इकलौता बेटा है तो यानी कि विश्वास ही होगा, ठीक है। कृतिका का पति है यानी कि इनकी वाइफ है कोई कृतिका, ठीक है, के लिख दिया। अंशुला की शादी विवेक के इकलौते भाई से हुई, तो अभी ये वाली लाइन का कोई मतलब नहीं क्योंकि किसी से ना तो विवेक से ना कृतिका से कोई रिलेट हो रहा है इसका, ठीक है। विश्वास अंशुला का बेटा है, यानी कि ये जो विश्वास है वो किसके बेटे हैं, अंशुला, तो इसका मतलब ये जो है इनकी वाइफ हो गई अंशुला, ठीक, अंशुला वाइफ हो गई। अब यहां से दे रखा है अंशुला की शादी जो है विवेक के इकलौते भाई से हुई है, तो यहां पर कोई एक विवेक है, उनके इकलौते भाई, इनसे अंशुला की शादी हो गई। क्लियर, ये बन गया हमारा रिलेशन। अब ये वाली लाइन भी हमने यूज कर ली। आगे बढ़ेंगे, वैभवी कृतिका की बेटी है, वैभवी यानी कि ये जो है वो विश्वास की भी बेटी हुई और कृतिका की बेटी हुई, ठीक है, कृतिका की बेटी है। राज और विवेक भाई हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर कौन आ गए, ये राज आ गए, ये विश्वास के पिताजी बन गए, ठीक। अब हमसे पूछा है कि राज का वैभवी से क्या संबंध है, तो राज जो है वो वैभवी के कौन है, दादा हुए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। राज का वैभवी से क्या संबंध है, तो वैभवी के राजा वो दादा है ये। तो इस तरीके से हमें ट्री बनाना थी और इसका आंसर करना था। अगला क्वेश्चन है, फिर से कथन और निष्कर्ष दे रखे हैं, तो पेन डायग्राम से इसको हम करेंगे। सभी जो पेंटिंग है वो डिजाइन है, तो मैं यहाँ पेंटिंग लिख देता हूँ और डिजाइन है तो बड़ा सा ये बना दिया, ये डिजाइन हो गया। क्लियर? सभी डिजाइन घर हैं, तो बड़ा सा बना लेते हैं और ये घर हो गए। सभी घर जो हैं वो वस्तुएं हैं, तो ये वस्तुएं आ गई। क्लियर? अब हमसे पूछा क्या गया, निष्कर्ष देखना है हमें कौन कौन सा सही है। सभी डिजाइन जो हैं वो वस्तुएं हैं, सभी डिजाइन वस्तुओं के अंदर तो आ रहे हैं, तो बिल्कुल सही बात है, सभी डिजाइन वस्तुएं हो जाएंगी। कुछ घर जो हैं वो पेंटिंग है, ये घर वाला ये बड़ा वाला है, ठीक है, ये घर वाला है और पेंटिंग ये है, तो भाई ये वाला पार्ट तो रह गया ना, यही पार्ट तो आ रहा है घर के अंदर, तो ये बात भी सही है। कुछ ही घर हैं जो पेंटिंग है, कुछ पेंटिंग घर नहीं है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं कि कुछ पेंटिंग जो हो वो घर ना हो, क्योंकि घर के अंदर पूरा का पूरा पेंटिंग वाला पार्ट आ रहा है, तो ये जो है गलत हो गया। तो हम कह सकते हैं एक और दो अनुसरण करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसमें बी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसमें हमसे जो है नेक्स्ट नंबर पूछा है, तो देखना है हमें नेक्स्ट नंबर कैसे ये बढ़ रहे हैं। सबसे पहले हमें यही देखना होता है कि क्रम कैसे बढ़ रहा है। तो यू से ए हो रहा है और ए से जी हुआ और जी से एम हुआ। क्लियर? तो इसका मतलब यू कितने पे आता है, ट्वेंटी वन पे आता है। और ये अगर हम देखें ये पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस पे होगा, ठीक है, छब्बीस, छब्बीस तो लेटर होते हैं, फिर उसके बाद ए फिर से स्टार्ट होगा तो सत्ताईसवां नंबर होगा, ठीक है। और एफ और जी, एफ और जी यानी कि सात, तो छब्बीस और सात तैंतीस, और ये तेरह पे आता है तो छब्बीस और तेरह ये उनतालीस, यानी कि ये उनतालीसवें नंबर पे आएगा। तो अगर हम देखें तो यहाँ प्लस छः हो रहा है, देखो इक्कीस छः सत्ताईस, सत्ताईस छः तैंतीस, तैंतीस छः उनतालीस, यानी कि अब उनतालीस छः पैंतालीस हो जाएगा। क्लियर? कितना होगा, पैंतालीस होगा, यानी कि पैंतालीसवें नंबर पर होगा। या फिर हम ये कह सकते हैं कि प्लस छः ऐड कर दो इसके अंदर, ठीक है, तो ये तेरह नंबर पे आता है, प्लस छः करेंगे तो उन्नीस नंबर हो जाएगा, और उन्नीस पे क्या होता है, एस आ जाता है, ठीक है, उन्नीस नंबर पे एस आ जाता है। क्लियर? तो एस वाला जो है वो इसमें सही होगा, तो ये तो गलत हो गया, टी वाला, सारे के सारे आ गए सही। अब अगर देखें यहां से एक्स, डी, डी के बाद जे, जे के बाद पी, ठीक है, तो एक्स जो है वो कितने नंबर पे आता है, यहीं से देखो, अच्छा ये दस पे होता है और ये कितने पे है, पी सोलह पे, ठीक है, डी कितने पे होता है, चार पे। तो हमको क्लियरली पता लग रहा है फिर से छह ऐड हो रहे हैं, तो सोलह और छह होते हैं बाईस, और बाईस पे क्या आएगा, वी आएगा, ठीक है, तो सारे के अंदर वी आ रहा है तो कोई बात नहीं, अगला नंबर चेक कर लेंगे, ये तो अभी हमारा गलत है, ठीक है।
अब अगले में देखें, ये देखो एक पे आता है एफ और जी, ये सेवन पे आता है, ये थर्टीन पे आता है, ये उन्नीस पे आता है। तो हमको क्लियरली दिख रहा है कि प्लस छः ऐड हो रहे हैं, तो उन्नीस में प्लस छः करेंगे यानी कि पच्चीस, और पच्चीस पे आता है वाई, ठीक है। तो ये भी नहीं और ये भी नहीं, ऑप्शन नंबर सी जो बचा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसमें भी हमसे बीच में इन्होंने खाली स्थान दे दिया है और यहाँ पूछा है कि क्या आएगा, ठीक है। तो अगर हम देखें A B D E J K M N, यानी कि ये जो है लेटर वो एक साथ आ रहे हैं। ए बी सी को छोड़ दिया इन्होंने, डी लिख दिया यहाँ पर, फिर डी ई एफ को छोड़ा, अच्छा हाँ एफ को छोड़ा तो एफ को छोड़ा होगा, ठीक है, और एफ को छोड़ने के बाद क्या आएगा, एफ जी एच आएगा, यानी कि ये जो यहाँ पर आएगा वो जी एच आएगा। जी एच के बाद वो आई को छोड़ेंगे, फिर जे आया, जे के, फिर एल को छोड़ा, एम एन आया, ठीक है। तो जी एच आएगा, स्टार्टिंग में जी एच आएगा। अब ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, क्लियर। ये बचे जी एच वाले दो, ये ए बी है, ठीक है, सी को छोड़ा, डी ई लिख दिया, यहाँ पर एफ को छोड़ेंगे उसके बाद जी एच लिख देंगे। इस तरीके से ये जी एच हमने फाइंड आउट कर लिया। अब ये जो नंबर है ये नंबर कैसे आ रहे हैं, तो नंबर देखो ऐसे आ रहे हैं, ए का कितनी वैल्यू होती है, वन होती है, बी की टू होती है, इनकी मल्टीप्लाई कर दी कितना आ गया, टू आ गया। डी की फोर होती है, ई की फाइव होती है, तो इनकी मल्टीप्लाई कर दी कितना आ गया, ट्वेंटी आ गया। यानी कि जो इनकी प्लेस वैल्यू है उसकी हम मल्टीप्लाई कर दें तो वो जो नंबर है वो हमें मिल जाएगा। तो अगर हम जी की बात करें तो सेवन होता है और एच की बात करें वो एट होता है, तो एट सेवन या फिफ्टी सिक्स होगा। डेट मीन सी वाला ऑप्शन जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा, G H fifty six. Clear. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रृंखला में कौन सी संख्या प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगी, ठीक है। तो 27 से 28, 28 से 37, 62, 111 ये हो रहा है। तो इसको क्या करना है, हमें काम करते हैं यहाँ पर इसको लिख लेते हैं, 27, 28, 37, 62, 111। अगर मैं इनके गैपिंग करूं, कुछ दिख नहीं रहा है तो मैं ये गैपिंग कर लेता हूँ, वन, और यहाँ से ये गए नौ, बारह में से सात गए पाँच, और पाँच में से तीन गए दो, और इसका ग्यारह में से दो गए नौ, ग्यारह में दो गए नौ, और दस में छः गए चार। तो एक चीज़ आपको पैटर्न पता लग रहा होगा, ये क्या है, एक का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, ये जो विषम नंबर है उनका वर्ग करके गैप आ रहा है।
अगर उनका गैप देखें तो वर्क करके आ रहा है। तो इसका मतलब अगला वाला क्या टर्म होगी? नौ का स्क्वायर यानी कि इक्यासी, ठीक है, इक्यासी का गैप होगा। तो 111 में इक्यासी अगर हम जोड़ दें 111 में इक्यासी अगर हम जोड़ दें तो एक और एक दो, आठ एक नौ और एक एक सौ बानवे आएगा। अगला नंबर कितना आ जाएगा? एक सौ बानवे आ जाएगा। ध्यान से देखो, जो गैप है उसको देखो, पिछले नंबर से हमने ऐड किया, सत्ताईस में ऐड किया तो अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस में नौ ऐड किया तो सैंतीस आ गया, सैंतीस में पच्चीस ऐड किया तो बासठ आ गया, बासठ में उनचास ऐड किया तो एक सौ ग्यारह आ गया। अब जो यहाँ गैप आएगा, गैप कितना आएगा? नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी को ऐड कर देंगे तो अगला नंबर हमें मिल जाएगा। तो हमने वही किया, एक सौ बानवे जो होगा वो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है ये निम्नलिखित समीकरण के किन्हीं दो चिन्हों और किन्हीं दो संख्याओं को एक दूसरे से प्रतिस्थापन किया जाए ताकि समीकरण सही हो, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन में आपको चारों ऑप्शन ही चेक करना पड़ेंगे, कोई भी इसका सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। जो भी ऑप्शन दे रखे हैं उनको आपको चेक करना है कि ये जो 43 है किस वाली ऑप्शन से हमें मिलेगा 43, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्टली कि कौन सा वाला आंसर इसमें सही होगा। इसमें डी वाला आंसर जो है सही होगा। बाकी चेक कर लेते हैं हम कि ये सही कैसे होगा। देखो हमको प्लस और माइनस को इंटरचेंज करना है, यानी कि आपस में चेंज करना है। जहां प्लस लिख रखा है वहां माइनस कर देना और जहां माइनस है वहां प्लस कर देना है। बाकी चार और चालीस को करना है, ठीक है। तो जहां चार लिख रखा है वहां चालीस लिखना है और जहां चालीस लिख रखा है वहां चार लिखना है। तो देखो चार लिखा है, यहाँ चार की जगह चालीस लिख देंगे, यहाँ माइनस है माइनस की जगह प्लस कर देंगे, ठीक है। बाकी पंद्रह लिखा है और प्लस लिखा है तो प्लस को माइनस कर देंगे, छः लिखा है मल्टीप्लाई चालीस लिखा है तो चालीस को चार कर देंगे, डिवाइड टू। इसको सॉल्व करने के बाद हमारा फोर्टी थ्री आना चाहिए, ठीक है। देखते हैं आएगा कि नहीं आएगा। सबसे पहले बॉडमास रूल इसमें लागू हो जाएगा और बॉडमास में क्या होता है, डिवाइड होगी सबसे पहले, तो दो दूनी चार, ठीक है। अब यहाँ से हमें फिर मल्टीप्लाई करना है, चालीस प्लस पंद्रह माइनस छः दूनी बारह। अब क्या करना है, जो हमारे पास प्लस के नंबर है उनको ऐड कर लेंगे और जो माइनस के हैं उनको अलग ऐड कर लेंगे। तो प्लस के दो हैं, चालीस और पंद्रह, ये हो गया हमारा फिफ्टी फाइव, बारह, पाँच में से दो गए तीन, पाँच में से एक गए चार, यानी कि हमें क्या मिला, फोर्टी थ्री मिल गया, ठीक है। ये नंबर हम आ, ये साइन और नंबर इंटरचेंज करेंगे आपस में तो हमारी इक्वेशन जो है वो सही हो जाएगी। तो ऐसे ही करना होता है, तो हमें सारे ऑप्शन ही चेक करना पड़ेंगे, इसमें कुछ मतलब डायरेक्टली नहीं है कि आप ऐसे कर सकते हैं। क्लियर। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने के बाद हमें क्वेश्चन मिला है 18 नंबर। इसमें मिरर यानी कि दर्पण जो है वो लगा दिया गया है और दर्पण लगाने के बाद उन्होंने बताया नहीं दर्पण कहाँ है, बट फिलहाल चलो मैं बता देता हूँ, ये दर्पण लगा हुआ है, ठीक है, तो अब जो दर्पण के सबसे पास होता है वही सबसे पास ही रहेगा, यानी कि एल जो है वो दर्पण के पास है, तो इस साइड भी एल जो है वो इस तरीके से बनेगा। क्लियर? तो यानी कि ये वाला तो खत्म हो गया क्योंकि सी दे रखा है पास में, इसमें सब में एल है, ये सही है। अब जो ए है वो ए तो ऐसा ही दिखेगा ना, चाहे इधर से देखो चाहे इधर से देखो, उल्टा नहीं होगा ना, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो हम देख रहे हैं कि ये वाले ऑप्शन में उल्टा है, ठीक है। तो आपको एलिमिनेशन करना है, ऑप्शन का एलिमिनेशन करेंगे तो आप राइट ऑप्शन तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। डायरेक्टली आप जो है राइट आंसर मत तलाशिए, ठीक। इसके बाद सी है, तो सी कैसा दिखेगा हमको, ऐसा दिखेगा दर्पण में, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन में देखो ये सी जैसा इसमें दिख रहा है वैसा ही दिख रहा है, जबकि दर्पण में उल्टा दिखना चाहिए, तो बी वाला ऑप्शन भी यहाँ से खत्म हो गया। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इसमें सही हो जाएगा, ठीक। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे। मिस्टिकल को इन्होंने क्या करा, कूट भाषा में ये लिख दिया, इतना नंबर लिख डाले, ठीक है। डम डम्बेल, डम्बेल को उन्होंने कैसा लिखना है ये पूछा है हमसे। तो अगर हम देखें, देखो एम, एम की वैल्यू कितनी होती है, प्लेस वैल्यू थर्टीन होती है, वाई की ट्वेंटी फाइव होती है, एस की नाइनटीन होती है, टी की ट्वेंटी होती है। तो इसका मतलब जो उनकी प्लेस वैल्यू है, जिन आ, नंबर पे वो लेटर आता है वो लिख रखा है। तो डी का अगर देखें तो डी का कितना आता है, चार, यू का ट्वेंटी वन, एम का थर्टीन, बी का टू टू, ठीक है, और ई का फाइव आता है, ठीक है, और एल जो है जे के एल, यानी कि बारह और बारह। तो लास्ट में बारह बारह देखो इसमें भी नहीं है, इनमें है, ठीक है, इनमें है। और बारह बारह से पहले क्या है, बत्तीस पच्चीस हमें देखना है, बत्तीस चौबीस है तो ये भी नहीं होगा, बत्तीस पच्चीस इसके अंदर है, बत्तीस पच्चीस इसके अंदर भी है। अब बयालीस ग्यारह है तो बयालीस ग्यारह इसमें नहीं है, ये वाला सी वाला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। तो बड़े ध्यान से हमें ऑप्शंस को देखना है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शंस भी इतने नंबर दे रखे हैं, एक से नंबर है तो उसमें गलती हो सकती है। आपने ये तो इजी था, आराम से डिकोड कर दिया तो उनकी जो है प्लेस वैल्यू है, बट यहाँ ऑप्शन में आपको गलती नहीं करनी है क्योंकि नंबर बहुत क्लोज हैं एक दूसरे के, बार बार वही नंबर रिपीट हो रहे हैं, तो यहाँ आराम से देख के टिक करना था, ठीक है। उन्नीस का सी इसका करेक्ट होगा। ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है ये, और इसमें कहा गया है कि आदित्य नामक पुरुष की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए ईशा इशिता ने कहा, ठीक है। तो आदित्य को भैया बना देते हैं कहीं, चलो यहीं बना लें, यही बना लेते हैं, बिठा दो इनको आदित्य भैया को, ये बन गए ए से आदित्य। आदित्य नामक पुरुष की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए इशिता ने कहा कि उसके पिता, यानी कि आदित्य के पिता, आदित्य के उसके पिता की पत्नी, इनकी कोई पत्नी होंगी, की बेटी, की बेटी का एकमात्र भाई विराज का पिता है।
ठीक है, इशिता ने कहा उसके पिता की पत्नी की बेटी की एकमात्र भाई विराज का, एकमात्र भाई विराज का पिता है। ठीक है, तो एकमात्र भाई तो यही होंगे आपस में, क्योंकि ये इनकी बेटी है, ये इनका बेटा, तो ये भाई होंगे, और एकमात्र है तो फिर यही होगा। और ये किसके पिता हैं? विराज के। ठीक है, तो विराज हमने नीचे ले लिया, विराज के। अब पूछा है कि आदित्य का विराज से क्या संबंध है? आदित्य का विराज से क्या संबंध है? तो आदित्य जो है वो विराज के पिता हैं, तो ऑप्शन नंबर एक जो होगा वो सही हो जाएगा। ठीक है, तो आदित्य का पूछा है, यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि आदित्य का पूछा है ना कि विराज का। तो आदित्य का पूछा है तो आदित्य कौन हुए? पिता हुए। ठीक है, विराज का पूछते हैं तो विराज जो होता पुत्र होता। तो ये ध्यान रखना है, जो लैंग्वेज होती है उसको हमें आराम से पढ़ना है और उसको समझना है कि पूछ क्या रहा है। आदित्य का रिश्ता पूछा है तो आदित्य पिता है। क्लियर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन है। इसमें भी हमें क्या कर रखा है, ये यहाँ पर ब्लैंक दे रखा है और पूछा है कि इसमें यहाँ क्या आएगा। ठीक है, तो फिर से वही आ, हमको क्या करना है, यू और एस। ठीक है, एस टी यू यानी कि एक को गैप देके अगला नंबर लिखा है, क्यू आर एस होता है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आना चाहिए, पी क्यू, पी क्यू होता है, यानी कि पी आ गया और पी से पहले क्या आएगा, ओ आएगा। तो स्टार्टिंग यानी कि हमारी ओ से हो जाएगी। तो ओ वाले कौन कौन से हैं, तीन मिल गए हमें, ऑप्शन तीन हमें और ओ वाले मिल चुके हैं। अगले से अब देखें हम, तो यहाँ से जेड से डब्ल्यू हुआ, डब्ल्यू से टी हुआ, ठीक है, तो डब्ल्यू एक्स वाई जेड यानी कि दो का गैप हो गया, एक्स वाई बीच में छोड़े फिर जेड लिख दिया है इन्होंने, टी यू वी हो गया, ठीक है, तभी डब्ल्यू आता है। फिर इसके मतलब यहाँ पर भी दो छोड़े गए होंगे तभी तो आया होगा टी, तो आर और एस छोड़े होंगे, ठीक है, आर एस छोड़े, आर एस टी, तो क्या हो गया, क्यू जो है ओ के बाद क्यू, ये डी वाला ऑप्शन हट गया क्योंकि इसमें पी है, ओ के बाद ए और बी में बचे ओ और क्यू, ठीक है। अब लास्ट वाला बचा हमारा, उसको देख लेते हैं। ये भाई साहब ई से ए पे पहुंचा है, यानी कि बी सी और डी ये तीन गायब कर दिए इसमें। फिर डब्ल्यू पे पहुंचा है, यानी कि एक्स वाई जेड गायब हो गए, तीन गायब हो गए, यानी कि तीन तीन गायब कर रहा है। तो डब्ल्यू से यहाँ तक पहुंचने पे पहले उसको तीन तो खत्म हुए होंगे, ठीक है, तो यू वी टी यू वी, ठीक है, यहाँ तीन खत्म हुए होंगे तो टी से पहले क्या आता है? R S, O Q S, ठीक है, ओ क्यू एस यानी कि ए वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो पहले में एक का गैप था, दूसरे वाले में दो के गैप से बने हैं और तीसरे वाले में तीन के गैप से बने हैं। तो ये वाला जो पैटर्न है ये फॉलो हो रहा है, तो ओ क्यू एस जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन फिर से वही है, मतलब आपको इंटरचेंज करना है, प्रतिस्थापन करना है और समीकरण को सही करना है ताकि हमें थर्टीन नंबर मिल सके, ठीक है। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ सी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा, ठीक है। बाकी चेक कर लेते हैं कि कैसे सही होगा। हमको डिवाइड और माइनस को इंटरचेंज करना है, मतलब जहाँ डिवाइड है वहाँ माइनस लिखना है और जहाँ माइनस है वहाँ डिवाइड लिखना है। बाकी छः और पाँच को भी करना है, यानी कि जहाँ छः है वहाँ पाँच लिखना है और जहाँ पाँच है वहाँ छः लिखना है। तो यहाँ पर फिफ्टीन और फिफ्टीन को चेंज करना है, नहीं करना ना, हाँ ठीक है। प्लस फाइव है, फाइव को छः लिख देंगे, मल्टीप्लाई फाइव और माइनस को डिवाइड लिख देंगे, माइनस को डिवाइड लिख देंगे थर्टी, ठीक है, थर्टी और डिवाइड को माइनस लिख देंगे यानी कि थ्री, क्लियर। तो ये कितना हो जाएगा, पाँच एकम पाँच और पाँच का तीस, पंद्रह प्लस छः गुणा, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक बटा छः माइनस तीन, छः से छः कैंसिल आउट यानी कि पंद्रह प्लस वन माइनस थ्री, पंद्रह और एक सोलह माइनस थ्री, डेट मीन ये थर्टीन आ गया हमारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न दे रखा है और कथन है, ठीक है। विशाल जो है अरुणिमा से किस प्रकार संबंधित है। अच्छा, प्रश्न भी पढ़ना पड़ेगा आपको। एक प्रश्न और कुछ कथन दिए गए हैं, बताएँ कि कौन सा कथन प्रश्न के उत्तर देने के लिए पर्याप्त है। कौन सा कथन प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, ठीक है। चलिए फिर ये इस तरीके के क्वेश्चन वीडियो 2018 में भी पूछे गए थे, ठीक है। और यहाँ पर तो एक छोटा सा क्वेश्चन दिख रहा है, लेकिन वीडियो 2018 में काफी लंबा क्वेश्चन था, उसको मतलब टैकल करने में दिक्कत हुई थी लोगों को उस टाइम, ठीक है। विशाल अरुणिमा से किस प्रकार संबंधित है, हमको ये बताना है। अब हमें ये देखना है कि किस किस की जरूरत पड़ेगी, कौन कौन से कथन की हमें जरूरत पड़ेगी, और हम बता पाएँगे उसकी, उसका यूज करके, उपयोग करके कि विशाल जो है अरुणिमा से कैसे संबंधित है, ठीक है। तो सबसे पहले दिया गया है कि विशाल जो है वो आरोही का भाई है, जो कृतिका की पुत्री है। तो यहाँ पे बना लेते हैं, यही बना लेते हैं विशाल, ठीक है। विशाल आरोही का भाई है, आरोही, जो कृतिका की पुत्री है, यानी कि इनकी मम्मी जी हैं। के लिख दो, कृतिका। कृतिका अमर की पुत्री है, ठीक है, तो ये भी देख लेते हैं। कृतिका, हम लेकिन हमें विशाल और अर्निमा की बात करनी है, ठीक है, और अर्निमा का भी कुछ दिया नहीं है, ठीक है, तो अर्निमा, इसमें तो अर्निमा का कुछ है नहीं अभी, तो इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। अर्निमा कृतिका की पुत्री है, अर्निमा कृतिका की पुत्री है, इसका मतलब ये इनकी बहन ही होगी, अर्निमा, ठीक है। और फिर बस अब जब ये पता लग गया तो विशाल अर्निमा का हम रिलेशन बता सकते हैं कि ये भाई बहन है आपस में, ठीक है। तो यानी कि इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, कृतिका अमर की पुत्री है, कृतिका यानी कि ये अमर है, इसकी पुत्री बन जाएगी, तो इस चीज़ की हमें जरूरत कहाँ है, विशाल अर्निमा का रिलेशन बताना है, इस चीज़ की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि कथन दो की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। पहले कथन और तीसरे कथन को अगर हम यूज करें तब भी हम बता सकते हैं कि विशाल जो है अर्निमा से किस प्रकार संबंधित है। तो पहला और तीसरा यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन जो है क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अगर इफ अभी भी तुमको डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर जो हमारा Telegram पर चैनल है UPSSSC KA ADDA, ठीक है, तो वहां पर उसको ज्वाइन करके वहां भी आप पूछ सकते हैं अपना जो भी डाउट है। अगला क्वेश्चन 24 नंबर है और उसमें पूछा गया कि उस चित्र का चयन करें जो तीसरे चित्र से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा चित्र पहले से संबंधित है, यानी कि इन दोनों का जो रिलेशन है वही रिलेशन यहाँ लगने वाला है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ देखें, देखो चार बॉक्स हैं इसके स्क्वायर के अंदर, वर्ग के अंदर, यहाँ पर क्या करा, आधा इन्होंने ब्लैक कर दिया, आधा व्हाइट है, यहाँ चार है, यहाँ पर भी आधा कर दिया, ठीक है। तो ये चीज हमको क्लियर समझ में आ रही है, यहाँ पर चार हैं, यहाँ पर भी चार हैं, देखो, लेकिन इसको आधा आधा करना है हमको, आधा ब्लैक आधा व्हाइट। अब देखो आधा ब्लैक कैसे हुआ, ये ऊपर वाला तो इसका नीचे वाला हिस्सा यानी कि ये ब्लैक होना था, ठीक है, ये ब्लैक होना है, और ये जो है ये वाला हिस्सा छोड़ना है तो ये वाला इसका ब्लैक होना है, क्लियर। तो ऐसा वाला फिगर कहाँ देखने को मिल रहा है, देखो ये वाले फिगर में मिल रहा है हमको देखने को। इस वाले फिगर में अगर देखें तो इन्होंने जो इमेज है उनको ही इंटरचेंज कर दिया, ऊपर नीचे कर दिया है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर देखें तो बिल्कुल जो गोल वाला सर्कल है वो नीचे ही है, ठीक है, जो स्क्वायर है वो ऊपर ही है, तो इन्होंने इंटरचेंज नहीं किया है तो हम भी इंटरचेंज नहीं करेंगे, तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन हट गया, ठीक है। यहाँ पर भी देखो मिल रहा है हमको, और इसको रख लेते हैं अभी, ठीक है, क्योंकि ये दोनों एक से ही हैं। और यहाँ तो ये गलत हो गया, यहाँ पर चार दे रखे हैं जबकि आधा ब्लैक होना था, ठीक है। अब इस वाली लाइन की बात करें, अगर यहाँ पर देखो दो हैं, ठीक है, डिवाइड किया है, यहाँ भी डिवाइड किया है, दोनों वाइट ही हैं, वो बात अलग है, लेकिन अब यहाँ से ये सर्कल कैसा हुआ, इन्होंने चार भाग किए इसके और एक भाग को इन्होंने काला कर दिया, यहाँ भी चार भाग किए और एक भाग को काला कर दिया। तो हम भी क्या करेंगे, यहाँ पर दो भाग हैं तो यहाँ पर हमको इसके चार भाग करने हैं, और जो लास्ट वाला भाग है वो उसको ब्लैक करना है, यानी कि ये समझ रहे हैं ना आप, ये वाला ब्लैक करना है, इस तरीके से हमें दिखना चाहिए। तो इसमें देखो ऊपर वाला पार्ट जो है वो ब्लैक है, जबकि हमको नीचे वाला पार्ट ब्लैक दिखना चाहिए। तो इस वाले ऑप्शन में है, यानी कि सी वाले ऑप्शन में, तो हम कह सकते हैं कि ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, लेकिन अभी रुके रहना क्योंकि अभी हम डिस्कस करेंगे जो वीडियो 2018 में डाइस का क्वेश्चन आया था, बहुत ही मतलब अच्छा क्वेश्चन है, वो एक्सट्रीम लेवल का क्वेश्चन है, शायद ही अब एग्जाम में आपको देखने को मिले, बट उसको देखना कि वो कैसे होगा। ठीक है, तो 25 नंबर क्वेश्चन जो है वो है समरूप गुणों के आधार पर इन आकृतियों को तीन वर्गों में समूहित करें। ठीक है, तीन वर्गों में हमें समूहित करना है, मतलब कैसे वो एक सी दिख रही है, समरूप है। तो देखो अगर यहाँ देखें हम तो ये वाला पार्ट जो है आधा लगभग ये इसका ब्लैक है। ठीक है, एक सेम डिट्टो अगर ये देखो इसके कोने व्हाइट है और आधा पार्ट जो है ऊपर वाला ब्लैक है, जो नोक वाला पार्ट है। ठीक, वन फोर हो गया। फिर कौन सा हो सकता है, ये वाला पार्ट नाइन वाला। ठीक है, सारे जो हैं इसके ये वाइट हैं छोटे वाले और ये जो आधा पार्ट है वो ब्लैक है। तो हम कह सकते हैं कि एक चार और नौ जो है वो एक साथ आएंगे। ठीक है, तो देखें कितनों में है, एक चार नौ सात में, एक चार आठ है, यहाँ ये नहीं होगा, यहाँ तो सात में है ही नहीं कोई, तो ये भी नहीं होगा, एक तीन आठ ये भी नहीं होगा, और एक चार नौ यहाँ मिल गया हमें। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। तो ऐसे क्वेश्चनों में हमें एक ही आ, बनाने से, मतलब एक समूह बनाने से ही मिल जाता आंसर, कभी कभी नहीं मिलता। आ, दो अगर मान लो कि इसमें भी एक चार नौ होता, ठीक है, तो हम आगे का भी देखते, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर हमें आगे की देखने की जरूरत नहीं है, तो हम आगे नहीं देखेंगे। बाकी आप चेक कर सकते हैं, दो पाँच सात को उन्होंने एक ग्रुप में डाला है, तो कैसे डाला है देखो, इसमें जो इसके ये छोटे वाले पार्ट है इसको सब काले हैं। ठीक है, ये वाले पार्ट काले हैं, तो ये हो गया एक। ठीक है, फिर इसके बाद पाँच बोल रहा है तो पाँच में भी देखो सब छोटे वाले पार्ट काले हैं। ठीक है, फिर इसके बाद सात बोल रहा है तो सात में भी देखो सब छोटे वाले पार्ट काले हैं इसके। ठीक है, और काले किस तरीके से ये भी आपको दिख रहा है। ठीक है, बा, जो बाहर वाला पीछे वाला है वो काला है। ठीक है, इसमें आगे वाला काला है। ठीक, तो ये एक तरीके से एक समरूप है, तो दो पाँच सात एक ग्रुप में होगा। ठीक, तो आज की वीडियो में इतना ही, बाकी अब डाउट वाला क्वेश्चन हम देखते हैं। तो गाइज ये क्वेश्चन जो था डाइस का, ये क्वेश्चन आया हुआ था वीडियो 2018 में। ठीक है, फ्लो फ्लो में मैं इसको गलत बता दिया था मैंने आपको। ठीक है, क्योंकि ये एक एक्सट्रीम केस है ओपन डाइस का। ठीक है, मोस्टली क्या होता है 99% आपको जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वो क्या होता है, हम कैसे करते हैं, जो अपोजिट देखते हैं वो क्या होता है, अल्टरनेट होता है। यानी कि अगर मैं इसकी डाइस की बात करूं तो चार का जो अपोजिट होगा या छः का अपोजिट जो होगा वो चार होगा, ठीक है, अल्टरनेट मतलब एक को छोड़ के। और तीन की बात करें तो तीन का अपोजिट दो, या फिर हम कह सकते हैं कि दो का अपोजिट जो है वो तीन होगा, ठीक है, बाकी जो बचा वो उसका अपोजिट होता है, यानी कि एक का अपोजिट पाँच होगा, ठीक है। 99% इसी चीज से आपका जो है क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। बट एक परसेंट जो एक्सेप्शन होगा, मतलब एक्सेप्शन नहीं कह सकते, आ, मतलब बहुत जटिल आ, इसको क्वेश्चन को बना दिया जाएगा, तब क्या होगा, आपको क्या मिलेगा, इस रूल को फॉलो करते हुए सारे ऑप्शन जो है वो सही हो जाएँगे, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे लिखता हूँ, चार डैश छः, ठीक है, जैसे अब इस वाले क्वेश्चन में हमारे साथ होगा, ठीक है। अब देखो एक चार तीन, यानी कि एक चार तीन अलग अलग है तो दिख सकते हैं, पॉसिबल है, ये बनेगा, बिल्कुल बनेगा, ठीक है। अब पाँच तीन छः, पाँच तीन छः अलग ही अलग है तो ये अलग अलग ये भी बनेगा, ठीक है। पाँच चार दो, पाँच चार दो ये भी अलग अलग है, ये भी बनना है, ठीक है। एक दो चार, एक दो चार ये भी बनना है। अब क्या करें, ठीक है, रूल तो यही कहता है और सारे इस रूल को फॉलो भी कर रहे हैं। 99% आपको इसी से मिलेगा, लेकिन एक परसेंट जब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा जटिल हो तब क्या होगा। अब इसके बाद जब ये फेल हो जाए, ये चीज़ फेल हो जाए, आप आंसर नहीं फाइंड कर पाए, तब आप लगाएँगे रोटेशन का रूल, ठीक है। मतलब ये है रोटेशन का रूल के जो अभी जिस तरीके से दे रखे हैं वैसे ही आपको क्लोज जब डाइज होगा तब मिलेगा देखने को, ठीक है। मतलब जैसे अगर मैं बात करूँ, ये ये किस साइड में है, ये लेफ्ट हैंड साइड में है, मतलब आप समझ रहे हैं जैसे कि ये एक तीन है तो एक से जब हम इधर को जाएँगे तो हमको क्या एंटी क्लॉकवाइज चलना पड़ रहा है, ठीक है। एक तीन चार ऐसी तो करेंगे, ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज चलना पड़ रहा है, ना कि एक तीन तीन इस साइड है कि हम क्लॉकवाइज चलेंगे, ठीक है। तो वैसा ही बिल्कुल ऐसा तुमको क्लोज डाइस में भी दिखेगा। अगर मैं यहाँ देखूँ तो एक तीन ये तो क्लॉकवाइज हो रहा है, लेकिन यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज में है तो ये तो होगा नहीं, क्लियर। अब आगे ऐसी चेक करेंगे सारे वन बाई वन, ठीक है। एक तो हमने एलिमिनेट कर दिया और इनको एलिमिनेट करके ही हम आंसर पा सकते हैं, ठीक है। अब अगले वाले पे देखते हैं, सी वाले पे, ठीक है। सी वाले में क्या प्रॉब्लम है, पाँच चार दो, पाँच दो चार, ठीक है, पाँच दो चार। तो अब इस केस में क्या होगा, जब यहाँ हमको दिख रहा है कि टॉप पर पाँच आ रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ देखूँ टॉप पर मुझे पाँच मिल रहा है, टॉप पर पाँच मिल रहा है, तो जस्ट इसके नीचे कौन आ जाएगा, जस्ट इसके नीचे, यानी कि यहाँ पर चार दिखेगा, क्लियर, चार दिखेगा जस्ट इसके नीचे। लेकिन चार के जो राइट हैंड साइड में होगा, यानी कि क्लॉक वाइज जिसको कहते हैं, इस वाली साइड में यहाँ पर हमें दो देखने को मिलेगा जब हम इसको क्लोज करेंगे, बंद करेंगे, ठीक है। तो यहाँ दो देखने को मिलेगा और दो का अपोजिट क्या है, तीन है, यानी कि इस वाली साइड पर हमें तीन देखने को मिलेगा, इस वाली साइड पर तीन देखने को मिलेगा। अगर हम यहाँ देखें, यहाँ हमें दो मिल रहा है, दो जबकि किस दर होना चाहिए था, यहाँ होता, दो यहाँ होना चाहिए था, तो ये वाला भी हमारा एलिमिनेट हो गया। क्लियर। अब अगर मैं डी वाले की बात करूं, मैं सारे आपको जो गलत हैं वो पहले दिखा दे रहा हूं कि गलत क्यों हो रहे हैं वो, ठीक है। बी इसका ऑप्शन करेक्ट होगा। मैंने ये डाइस दोबारा फिर से बना दिया। अब इसमें हमारी जो कंडीशन है इसमें एक लिख रखा है, ठीक है। जब हम एक को फिक्स करेंगे, ठीक है, अब हमने एक को इसमें फिक्स कर दिया है। अब इसमें क्या हुआ, यहां से अब मैं क्लॉक वाइज देखूं तो दो के बाद कैसे होगा, चार, चार के बाद तीन, तीन के बाद छः, यानी कि क्लॉक वाइज में ये ही चलेगा, दो चार तीन छः, ठीक है। बेस मेरा यही रहेगा। अगर सामने मेरे दो आ रहा है तो इसका मतलब क्लॉक वाइज में चलूंगा तो यहाँ पर तो मेरा कितना आएगा, चार आएगा, ठीक है। पीछे की साइड क्या आएगा, पीछे की साइड मेरा तीन आएगा, और जो ये ये जो ये साइज जो दिख रहा है ये वाला, यहाँ पर मेरा क्या आएगा, छः आएगा, क्योंकि चार के अपोजिट यहाँ से हमने भी देखा छः ही है, छः ही है, ठीक है। दो के अपोजिट तीन है, और नीचे साइड क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं दूसरा केस भी दिखा देता हूँ, अगर एक ऊपर होगा, एक एक चीज और दिखा देता हूँ मैं, ठीक है, ये बन गया, एक को हमने फिक्स ही रखा है, ठीक है। सपोज करो मैंने ये जो चार दिख रहा है इसको फ्रंट पर ले लिया, इसको फ्रंट पे ले लिया, तो अब क्या है, मैं क्लॉक वाइज ही घुमाऊंगा तो यहां पर क्या आएगा मेरा, तीन आएगा, और चार के पीछे कौन सा आएगा, यानी कि ये छह आएगा, और तीन के अपोजिट क्या आ जाएगा मेरा, तीन के अपोजिट चार तीन छः दो आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब क्लॉक वाइज ही चलेगा। देखो इसमें भी देखो दो के बाद चार आया, चार के बाद तीन आया, तीन के बाद छह आया, क्लॉक वाइज ही चल रहा है। यहाँ से मैं चलूँ तो चार तीन छः दो आना चाहिए, तो चार तीन छः दो, तो उसी से ही आ रहा है, नीचे वाली साइड में पाँच आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो चार है ये गलत है, चार नहीं आना चाहिए था, यहाँ पर छः आना चाहिए था, तो ये भी गलत हो गया। अब लास्ट वाला जो ऑप्शन है, जो इसका सही आंसर है बी, उसको भी देख लेते हैं हम। तो अब लास्ट वाले में क्या है, अगर देखो पांच को हमने टॉप पे फिक्स करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें दिखा रहा है पांच पे टॉप फिक्स है, ठीक है, मैं दोनों कंडीशनों में आपको दिखा दूंगा, ठीक। तो अगर मैं क्लॉक वाइज इसको चलाऊं, ठीक है, तो पांच के नीचे जस्ट क्या आएगा, दो आना चाहिए। अगर मैं दो अगर फेस हुआ फ्रंट में, ठीक है, मैं आपको सारा बता दे रहा हूँ, दो से अगर चलेंगे हम, अगर दो फेस लेके तो क्लॉक वाइज घूमते हैं तो दो के बाद क्या आ रहा है, छः आ रहा है, ठीक है। छः के बाद क्या आएगा आपका, तीन आ रहा है, और तीन के बाद चार आ रहा है, यही तो चलेगा क्लॉक वाइज। अब चाहे आप फेस में किसी भी नंबर को रख लो, ठीक है, किसी भी नंबर को रख लो आप, जैसे कि जैसे कि आपको ये वाला रखना है, ठीक है, तो तीन है, तीन है तो यहाँ मैंने तीन रख दिया सामने फेस पे, क्लियर। अब तीन के बाद क्लॉक वाइज में क्या है, क्लॉक वाइज में तो ये नेक्स्ट नंबर यही है ना चार, तो चार कहाँ आएगा, यहाँ पे आ जाएगा, क्लियर। चार के बाद ये घूमता हुआ कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा इसके पास, यानी कि ये पीछे वाली जो साइड है यहाँ पर दो दिखेगा, और जो ये वाली साइड है वो छह दिखेगा, क्योंकि दो के बाद छह आ रहा है, ठीक है। सपोज करो यहाँ पर मैंने आ, तीन तीन नहीं होता, ठीक है, तीन नहीं होता, कुछ और होता, मान लो कुछ और में क्या होता, दो ही होता, ठीक है, दो ही होता। तो मैंने क्या बोला कि क्लॉक वाइज में दो के बाद क्या आएगा, यानी कि ये वाली साइड पे छह आ जाएगा, पीछे वाली साइड की अगर मैं बात करूं तो छह के बाद तीन आ रहा है और यहाँ पर चार आ रहा है, तो आपको ये पाँच दो चार दिखता, ठीक है, पाँच दो चार दिखता। अगर दूसरा वाला हम फेस देखते तो पाँच दो चार दिखता, ठीक है। तो पाँच तीन छः भी सही है, पाँच दो चार भी सही होगा, इस क्लॉक वाइज में जो चलेगा वो सही होगा। ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पर इसमें सही हो जाएगा, बाकी आ, कोई भी ऑप्शन इसमें फॉलो नहीं कर रहा रोटेशन वाले रूल्स को। लेकिन ये रोटेशन वाला जो रूल्स है इसको हम तभी अप्लाई करेंगे जब ये जो हमारा अपोजिट वाला रूल फेल हो जाएगा। 99% मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूं कि आपको क्वेश्चंस का आंसर जो है इसी से मिल जाएगा। इफ अगर क्वेश्चन उसने टफ बना दिया, जैसे ये क्वेश्चन बनाया था वीडियो 2018 में, और अभी और कुछ एग्जाम्स में भी ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, क्योंकि उस टाइम जब मैंने ये वीडियो बनाई थी तब मैं फ्लो में नहीं देख पाया था ये चीज़ को, बट बाद में मुझे किसी ने बताया तो मैंने उस चीज़ को देखा और उस पर थोड़ा सा मतलब अपना टाइम दिया, रिसर्च की उस पर। देन लॉजिकली मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, रोटेशन से आपको देखना होगा इसके बाद अगर ये रूल फेल हो जाता है, कौन सा वाला, ये वाला अपोजिट वाला, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।